प्रभु यीशु के सामर्थी नाम में प्यारो आप सभी का हाउ टू बी विक्टोरियस, विजेता कैसे बने, इस सीरीज के चौथे भाग में हम स्वागत करते हैं। हम विश्वास और आशा रखते हैं आपने अभी तक के भाग देखे होंगे और आप जरूर आशीषित हुए होंगे। आइए छोटी दुआ करें और आज के इस टीचिंग में, शिक्षा में हम आगे बढ़े। आइए दुआ करें। प्यारे परमेश्वर, हम आपके चरणों में आते हैं। इस सीरीज को जब हम देख रहे हैं प्रभु, हम आपकी ओर देख रहे हैं प्रभु, आप हमें विजेता बनाए प्रभु, आप हमें सिखाए हमें कैसे विजेता बनना है प्रभु। हम में से कई लोग अलग-अलग तकलीफ, समस्याओं से और परमेश्वर युद्धों से होकर गुजरते होंगे। हमारी दुआ है हमारे युद्धों में हम विजेता बने, क्योंकि आपने हमें इसीलिए पसंद किया है प्रभु। हमें अनुग्रह दीजिए कि हम, हम हमारे जीवनों में विजय को देख पाए परमेश्वर। और इसलिए इस शिक्षा को समझने के लिए अनुग्रह दीजिए, समझाने के लिए मुझे अनुग्रह दीजिए, और इस शिक्षा को अमल में लाने के लिए हम सभी पर आपका अनु-, अनुग्रह होने दीजिए। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन। प्यारो, आज की शिक्षा में आज जो भी हम सीखने जा रहे हैं उसमें हम आगे बढ़े उससे पहले थोड़ा सा हम रिवीजन कर लेना चाहते हैं। अभी तक हमने जो भी सीखा है, कुछ मिनट आपकी लेकर हम उसे रिवाइज करेंगे। सबसे पहला भाग जो था how to be victorious series का पार्ट वन, वो था मन को कच्चा न होने दे। हमने देखा था साउल और इजरायली लोग के मन कच्चे हो गए गोलियात को देखकर, लेकिन दाऊद था जिसने अपने मन को कच्चा, कमजोर नहीं होने दिया। हमने सीखा था शत्रु को देखकर हमें हमारे मन को कमजोर नहीं होने देना है। दूसरा भाग जो हमने सीखा था वो था यह गलती कभी न करना। कौन सी गलती? साउल ने जो की थी वो। साउल ने कौन सी गलती की थी? हमने सीखा था युद्ध के समय प्रभु की सहायता मांगने के लिए वो प्रभु के पास नहीं गया था। हमने सीखा था ये गलती हमें कभी भी नहीं करनी है। हमारे युद्धों में सबसे पहले सहायता मांगने परमेश्वर के पास जाना है। तीसरा पार्ट जो हमने सीखा था तिरस्कार से तारीफ। हमने देखा था प्यारो हमारा परमेश्वर तिरस्कार को तारीफ में और अनादर को आदर में बदल देने वाला परमेश्वर है। हमने देखा था दाऊद का तिरस्कार हुआ उसके भाइयों के द्वारा, साउल के द्वारा, और इवन उसके पिता के द्वारा भी। लेकिन बार-बार तिरस्कार होने के बावजूद, अनादर होने के बावजूद दाऊद कभी भी निराश नहीं हुआ, कभी भी अपने आप को कमजोर नहीं माना, कभी भी निराश होकर बाजू पर नहीं बैठ गया। तिरस्कार के बावजूद अपने आप को संभाले रखा उसने और विजयों की ओर आगे बढ़ा। और हमने देखा था तिरस्कार के समय में जब दाऊद टिका रहा दृढ़ता से, प्रभु ने उसे तिरस्कार के बदले तारीफ दिला, दिलवाई। जब गोलियात को मार के वो वापिस लौटा, लोग उसकी तारीफ में गाना गा रहे थे। हमने एलिनोर के विषय में भी लास्ट टाइम देखा था, एक ऐसी लड़की जिसका लोगों ने तिरस्कार किया क्योंकि वो अपाहिज थी, पोलियो के कारण उसका शरीर का निचला जो हिस्सा है वो लकवा मार गया था। लोग उसको देखकर हंस रहे थे, ये क्या करेगी। जब ये मिशनरी होने के लिए आगे बढ़ी, लोग अंदर अंदर बातें करते थे, ये कुछ नहीं कर पाएगी। तिरस्कृत किया गया, अपमानित, अनादर किया गया इसका। लेकिन यही एलिनोर के द्वारा हमने देखा, देखा था किमिया लोगों के बीच इंडोनेशिया में प्रभु ने उनकी गजब की महिमा की। यहाँ तक अभी तक हमने सीखा है प्यारो। आज के सेशन में हम आगे बढ़े उससे पहले ये फ़ोन नंबर फिर से हम आपको दिखाना चाहते हैं प्यारो। अगर आपकी कोई भी समस्या है, आप हमारे साथ बात करना चाहते हो, दुआ करवाना चाहते हो, ये फ़ोन नंबर पर, ये प्रेयर हेल्पलाइन पर आप ज़रूर कॉल करिए। हमें आनंद होगा आपके लिए दुआ करने में। प्यारो, आज का जो विषय है हाउ टू बी विक्टोरियस, विजेता कैसे बने, इस सीरीज का चौथा भाग वो है जीतने की क्षमता, कॉम्पिटेंस टू कंकर। विजय को कैसे हासिल करना है प्यारो, ये बात हमारे अंदर हम जीतने की क्षमता कैसे डेवलप करते हैं, विकसित करते हैं, उसके ऊपर निर्भर है। विजय प्राप्त करने की क्षमता विकसित करना। आज हम देखना चाहते हैं प्यारो, विजय को प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना है, कैसे हमारी क्षमता को, कैपेबिलिटी को, एबिलिटी को, कैसे हमारे कौशल को हमारी अंदर हमें बढ़ाना है, विकसित करना है, कैसे कॉम्पिटेंस हमें क्रिएट किया जाए ताकि हम कंकर हो पाए, विजय हो पाए। ये बात को हम आज देखेंगे, विजय प्राप्त करने की क्षमता विकसित करना। प्यारो, जरूर विजय परमेश्वर की ओर से मिलता है, विजय दिलाने वाला परमेश्वर ही है, लेकिन उसके लिए जरूरी क्षमताओं को भी वो हमारे अंदर उत्पन्न करता है। प्रभु हमारे अंदर ऐसी क्षमता उत्पन्न करता है, क्वालिटी उत्पन्न करता है, हमें योग्य बनाता है, हमें तैयार करता है ताकि हम विजय को पा सकें। और वो योग्यता, वो क्षमता विजय पाने के लिए हम में कैसे उत्पन्न हो सकती है, वो बात को हम सीखेंगे। प्यारो, अगर हम इस बात में लापरवाह बनते हैं, हमारे अंदर कोई क्षमता को विकसित नहीं होने देते, तो गोलियात के सामने खड़े नहीं रह पाएंगे। दाऊद के अंदर कुछ ऐसी क्षमता थी प्यारो, दाऊद के अंदर कुछ ऐसी विशेषता थी जिसके कारण वो गोलियात को हरा सका। आज हम देखेंगे दाऊद के पास ऐसी कौन सी क्षमता थी जिससे उसने गोलियात को हरा दिया, और वो क्षमता, वो कैपेसिटी, वो क्वालिटी, वो कैपेबिलिटी, वो कौशल दाऊद के अंदर आया कैसे, वो भी आज हम प्यारो सीखना चाहते हैं। पहला शमूएल उसका सत्रहवां अध्याय और अड़तालीस आयत में लिखा है, आइए हम मिलकर इस आयत को पढ़ें। जब पलिस्ती उठकर दाऊद का सामना करने के लिए निकट आया, तब दाऊद सेना की ओर पलिस्ती का सामना करने के लिए फुर्ती से दौड़ा। उनचास आयत भी हम मिलकर पढ़ेंगे। फिर दाऊद ने अपनी थैली में हाथ डालकर उसमें से एक पत्थर निकाला और उसे गोफन में रखकर पलिस्ती के माथे पर ऐसा मारा कि पत्थर उसके माथे के भीतर घुस गया और वह भूमि पर मुंह के बल गिर पड़ा। आए पचासवीं आयत भी हम मिलकर पढ़े। यों दाऊद ने पलिस्ती पर गोफन और एक ही पत्थर के द्वारा प्रबल होकर उससे मार डाला, परंतु दाऊद के हाथ में तलवार न थी। प्यारो, दाऊद के अंदर वो कौन सी क्षमता थी, वो कौन सी, वो कौन सा कौशल था, वो कौन सी योग्यता थी जिसके कारण दाऊद ने गोलियात को हराया। हमने ये आयत पढ़ी, उसमें वो लिखा है, सबसे पहली बात वो फुर्ती से दौड़ा। दूसरी बात, जो उसका कौशल, जो उसकी क्षमता, उसके विषय में यहां पर लिखा है, उसने एक पत्थर निकाला और गोफन में रखकर पलिस्ती गोलियात के बराबर माथे, माथे में उसने वो पत्थर को मारा। और वो पत्थर इतना जोर से मारा था कि उसके माथे में, सिर में, वो बीच में घुस गया और वहीं पर वो भूमि पर गिर गया। ये दाऊद की क्षमता थी। दाऊद बड़े अच्छे से गोफन चलाना जानता था, वो स्फूर्ति से दौड़ना जानता था और गोफन चलाना बहुत ही अच्छे से उसे आता था। इतना वो उसमें परफेक्ट था, उसकी क्षमता गोफन चलाने की उस कदर थी कि बराबर निशाने पर उसने पत्थर मारा। प्यारो, गोलियात के विषय में हमने पढ़ा था, वो ऊपर से नीचे तक हथियारों को पहने हुए था, सिर पर तोप था, बख्तर था, सब कुछ था, पैरों पर भी सब कुछ कवर किया गया था। कुछ भी शरीर का हिस्सा ऐसा बाकी नहीं रहता था जहां उस पर वार किया जाए। एक ही जगह बाकी थी, वो था उसका सिर, वो था उसका माथा। और दाऊद ने बराबर उसकी क्षमता जो गोफन चलाने थी उसे ऐसे इस्तेमाल किया ताकि उसके सिर पर, उसके माथे पर वो पत्थर जाकर लगे। हालेलुया, हालेलुया। दाऊद के अंदर वो क्षमता थी। कौन सी क्षमता? गोफन चलाने की। और वो भी इतना परफेक्टली चलाना वो जानता था कि एग्जैक्ट निशाने पर उसने पत्थर को गोफन से मारा। प्यारो, एक ही पत्थर और वो भी एकदम सही निशाने पर, ये सवाल हमें अपने आप से पूछना चाहिए, कैसे संभव है? दाऊद ने एक ही पत्थर मारा और वो भी एकदम सही निशाने पर, गोलियात के सर पर, माथे पर। यह क्षमता दाऊद के अंदर आई कैसे? यह जानना बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक ही पत्थर मारा, दूसरा वार करने की जरूरत नहीं पड़ी। एक ही पत्थर और वो भी एग्जैक्ट निशाने पर, गोलियात के सर पर, जहां खाली जगह थी, जहां कोई भी कवरिंग नहीं था, कोई भी वहां हथियार नहीं था, कोई वहां कोई भी सुरक्षा कवच नहीं था, एग्जैक्ट निशाने पर गोफन से एक ही पत्थर में वार किया और वो पत्थर पूरा उसके माथे में घुस गया। ये क्षमता दाऊद के अंदर आई कैसे? प्यारो, ये हम ये आयत से जान सकते। पहला शमूएल सोलहवां अध्याय, और आइए ये आयत को हम मिलकर पढ़े, ग्यारहवीं आयत। तब शमूएल ने यिशै से कहा, क्या सब लड़के आ गए? वह बोला, नहीं, लहूरा तो मतलब छोटा रह गया है, दाऊद रह गया था। और वो क्या कर रहा था? और वह भेड़ बकरियों को चरा रहा है। दाऊद गोफन चलाना कहाँ सीखा? और वो भी इतना परफेक्टली, उसके रोज बरोज के काम से। उसका रोज बरोज का काम क्या था? भेड़ बकरियों को चराना। जब वो भेड़ बकरियों को चरा रहा था तब उसे ये काम में प्रवीणता हासिल हुई। कौन से काम में? गोफन चलाने के। उसके अंदर गोफन चलाने की क्षमता, कौशल तब विकसित हुआ जब वो अपना रूटीन काम, हर रोज का काम, भेड़ बकरियों को चराने का एक सामान्य सा काम जब कर रहा था, तब उसके अंदर यह क्षमता गोफन चलाने की उत्पन्न हुई या तो विकसित हुई।
गोलियात को हराने के लिए दाऊद ने जो गोफन का इस्तेमाल किया वो कौशल उससे उसके हर रोज के भेड़ बकरियों को चराने जैसे सामान्य काम और छोटे लगते हुए काम द्वारा हासिल हुआ था। एक छोटा काम, रोज बरोज का काम, भेड़ बकरियों को चराना, वो काम करते करते उसे जरूरत पड़ी अपनी भेड़ बकरियों की सुरक्षा के लिए कि कुछ हथियार चलाना वो सीखे, और वो जरूरत के हिसाब से उसने गोफन चलाना सीखा और वो अपनी अपने उस क्षमता को, वो अपनी उस कौशल को इस तरह से विकसित करता गया कि उसमें एकदम परफेक्ट हो गया। इतना परफेक्ट कि जब जरूरत पड़ी गोलियात के सर में एक ही बार में वो उसके वो पत्थर को उसके माथे में मार पाया। हालेलुया। ये जो क्षमता थी दाऊद की, वो रोज बरोज के भेड़ बकरियों को चराने जैसे सामान्य काम करते करते उसके अंदर विकसित हुई थी। प्यारो, ये छोटे से लगते, सामान्य से लगते काम में वो बहुत ही वफादार था। वो ये सामान्य काम को भी पूरी वफादारी से करता था। इवन एक बार भालू और सिंह जब आया भेड़ के बच्चे को चुराने के लिए, खा जाने के लिए, वो चाहता तो खा जाने देता, पापा को जाकर बोलता कि भाई भालू था, शेर था, मैं कहां से जाऊं, कहां से उसके मुंह से वो बच्चे को छीन कर लाऊं, मेरे जान का खतरा हो सकता है। लेकिन उसने बहाना नहीं बनाया, अपने जान पर खेलकर भी वो भालू के, शेर के मुंह से मेमने को, छोटे बच्चे को छुड़ा कर ले आया। वो अपने हर रोज के काम में इतना वफादार था प्यारो, सामान्य लगते काम में भी पूरी वफादारी से पूरा जी जान डालकर वो काम कर रहा था। और यही काम करते करते उसके अंदर ये क्षमता, गोफन चलाने की क्षमता विकसित हुई। हालेलुया। प्यारो, आज के छोटे छोटे, इस बात को ध्यान से सुनिए, आज के छोटे छोटे लगते काम के प्रति हमारी वफादारी कल के बड़े विजयों के लिए हम में क्षमता, कौशल, योग्यता विकसित करती है। हालेलुया। आपने समझा? ये बात को समझना बहुत ही आवश्यक है। फिर से मैं आपके लिए पढ़ता हूं। आज के आज के दिन में जो छोटे छोटे और सामान्य काम आपको लगते हैं, वो उसके प्रति जो हमारी वफादारी है, अगर उसे हम वफादारी से करते हैं, पूरी गंभीरता से करते हैं दाऊद के समान, तो क्या होगा? तो हम में वो क्षमता उत्पन्न होगी ताकि हम कल जाकर गोलियात जैसे शत्रु को हरा सके और उसके ऊपर विजय पा सके। आज के छोटे-छोटे काम जो हम कर रहे हैं वो ही हमें क्षमता को विकसित करते हैं, वो ही हमें योग्य बनाते कल के विजयों के लिए। आगे जाके और हम इसे स्पष्ट करेंगे प्यारो, कौन से छोटे काम हम आगे जाके और ये बात को स्पष्ट करेंगे। प्रभु का वचन क्या कहता है, इस आयत को हम मिलकर पढ़े। क्यों छोटे-छोटे काम जो हम आज कर रहे हैं उसे गंभीरता से लेना है, उसमें विश्वास योग्य बने रहना है। प्रभु का वचन कहता है लूका 19 में, उसने उससे कहा धन्य है उत्तम दास, तुझे धन्य है, तू बहुत ही थोड़े में विश्वासी निकला। यही बात मत्ती अध्याय 25 में लिखी है। उसके स्वामी ने उससे कहा धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास, तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा। आज हमारे पास जो छोटे-छोटे काम है, छोटी-छोटी बातें हैं, उसमें अगर हम विश्वास योग्य बने रहते हैं, प्रभु का वचन हमें धन्य कहता है और हमें प्रॉमिस करता है, अगर उसमें हम विश्वास योग्य बने रहते हैं, प्रभु आने वाले दिनों में बड़ी बातों में, बड़े विजयों में हमें जरूर ले जाएंगे। हालेलुया। दाऊद छोटे काम में, सामान्य लगते भेड़ बकरियों के चराने के काम में विश्वास योग्य वफादार बना रहा और वहीं से उसमें वो क्षमता उत्पन्न हुई ताकि वो गोलियात को भी हरा सके। प्यारो, ये बात को हमें समझना जरूरी है। अपने आप को ये प्रश्न आज आप पूछिए प्यारो, क्या आप आज जो भी छोटे और सामान्य दिखते काम कर रहे हो उसमें आप वफादार और विश्वास योग्य बने रहे हो? प्यारो, ये प्रश्न हम आपको पूछना चाहते हैं। जो भी छोटे-छोटे काम आज आपके हाथ में है, क्या आप उसमें विश्वास योग्य बने रहे हो, वफादारी से कर रहे हो, गंभीरता से कर रहे हो? प्यारो, वो छोटा काम एक छोटी जॉब हो सकती है जिसमें आपको लगे कि भाई सैलरी बहुत कम है और ये काम जो मैं कर रहा हूं वो मेरी योग्यता से बहुत निचले दर्जे का है, फिर भी आप वफादार रहे, वो छोटी जॉब में भी वफादार रहे। यही छोटी जॉब करते करते प्रभु आपके अंदर वो क्षमता उत्पन्न करेगा ताकि आप बड़ी पोजीशन पर पहुंच पाओ। हालेलुया। प्यारो, शायद हो सकता है वो बिजनेस हो आपका, आपको लगता हो इतना छोटा बिजनेस, इतना सामान्य काम, भले वो सामान्य और छोटा लगे बिजनेस, वफादार रहे प्यारो। यही छोटा बिजनेस करते करते प्रभु आपके अंदर वो क्षमता को उत्पन्न करेगा ताकि कल बड़े विजयों को, बड़े बिजनेस को आप देख पाओ। आप शायद हाउस वाइफ हो सकते हो और घर के छोटे छोटे काम करते होंगे। आपको लगता होगा कि ये सामान्य काम मैं कर रहा हूँ। प्यारो, वो ही सामान्य काम में आप विश्वास योग्य बने रहे, भले ही वो झाड़ू पोछा लगाना हो या किसी को पानी पिलाना हो, यही छोटे काम में अगर आप विश्वास योग्य बने रहते हो, वफादार बने रहते हो, आनंद के साथ करते हो, पूरा जी जान डाल कर करते हो, आपके अंदर वो क्षमता उत्पन्न होगी। कल जाकर परमेश्वर यही क्षमता के द्वारा आपको बड़े आशीषों के वारिस और भागीदार बनाएगा। हालेलुया। प्यारो, आपके अभ्यास में भले आप निचले स्टैंडर्ड में हो, विश्वास योग्य बने रहे, मेहनत करिए। ऐसा मत सोचे कि भाई जब आ, कोई विशेष एग्जाम आएगी तब मेहनत कर लेंगे। नहीं प्यारो, अभी से मेहनत करें, भले टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, मेहनत करिए प्यारो। छोटे छोटे काम में विश्वास योग्य बने रहे तो ही वो क्षमता, तो ही वो कौशल, तो ही वो योग्यता आपके अंदर उत्पन्न होगी ताकि कल जाकर बड़े विजयों को आप देख पाओ। हालेलुया। अगर आप सेवकाई में हो प्यारो, छोटे छोटे कामों में भी आप विश्वास योग्य बने रहे। भले एक व्यक्ति है, मेहनत करें, भले कम लोग हैं, मेहनत करिए प्यारो, उनके लिए भी पूरा जी जान डाल दीजिए प्यारो। आप अगर ये छोटे काम में विश्वास योग्य बने रहकर इस काम को पूरी लगन से करते हो, प्रभु आपको बड़े पर जरूर अधिकारी बनाएगा, जरूर बड़े विजयों में ले जाएगा। लेकिन शुरुआत यहां से होती है, छोटे में विश्वास योग्य बने रहने से। यहीं पर आपकी क्षमता को प्रभु विकसित करेगा, जो आपको बड़े युद्धों में काम आएगी, बड़े स्तर पर काम आएगी, बड़े विजयों को पाने के लिए काम आएगी। प्यारो, आप हमारी बात को जरूर समझ रहे होंगे। जो भी छोटा काम आज आप कर रहे हो प्यारो, आप ये मत सोचे कि इतना छोटा काम, मैं ये छोटा काम करके संतुष्ट नहीं हूं। प्यारो, आप मन मन को छोटा मत करिए। वो ही छोटे काम को दाऊद के समान जी जान लगाकर करते रहे, करते रहे, करते रहे। एक समय आएगा वही छोटे काम के द्वारा ऐसी क्षमताओं को प्रभु आपके अंदर डेवलप करेगा, विकसित करेगा, जो आपको ऊंचा उठाएगी। हालेलुया, हालेलुया। शुरुआत ऊपर से नीचे नहीं होती प्यारो, शुरुआत नीचे से ऊपर जाने में होती है। आप अभी नीचे हो, धीरे धीरे प्रभु उठाएगा, लेकिन पहले जरूरी है जहां पर कहीं भी हम छोटे कामों में भी विश्वास योग्य बने रहे।
कई लोगों ने अपने अंदर विजय पाने के लिए क्षमताओं को विकसित नहीं किया है। वो लापरवाह रहे। दाऊद के समान वो केयरफुल, वफादार नहीं थे छोटे छोटे कामों में। उनको लगा भाई ये तो छोटा काम है, यहाँ पर तो लापरवाही चलेगी, चलता है रहता है, ठीक है। कई लोगों ने उससे आसानी से लिया, सीरियसली नहीं लिया, गंभीरता से नहीं लिया, और परिणाम क्या आया? उनके अंदर वो समय में जो क्षमता, योग्यता, कौशल उत्पन्न होना चाहिए बड़े विजय को पाने के लिए, वो नहीं उत्पन्न हुआ। हम आपको उदाहरण देते हैं। आज के, आज उनके जीवन में कई लोग हैं जिनके जीवन में कर्ज का गोलियात हार नहीं रहा। उनके जीवन में कर्ज रूपी गोलियात खड़ा है, जोर जोर से हंस रहा है, ये लोग पसीना बहा रहे, लेकिन आज कुछ भी नहीं हुआ। क्यों? आपको पता है कर्ज का गोलियात क्यों नहीं हार रहा उनके जीवन से? क्योंकि उन्होंने कमाने की क्षमता को विकसित नहीं किया। एक समय था उनको कमाने की क्षमता को विकसित करना था, जो भी हाथ में था उसके प्रति वफादार रहकर, लेकिन उन्होंने क्या किया? ओ ये तो बहुत छोटी जॉब है, ये तो बहुत छोटा सा काम है, मेरे दर्जे का नहीं है। उन्होंने एक काम को छोड़ा, दूसरा हाथ में लिया, दूसरा थोड़े दिन किया, वो, वो भी छोड़ा और तीसरा हाथ में लिया। वो छोटे कामों में विश्वास योग्य नहीं बने रहे और उनके अंदर वो क्षमता ही नहीं उत्पन्न हुई। साल भी साल सालों तक वो यहां से वहां, वहां से वहां करते रहे। उनके अंदर वो क्षमता उत्पन्न नहीं हुई कमाने की, अपने परिवार को, परिवार को संभालने की, और उसके कारण आज वो कर्जे में है। आज उनकी आमदनी नहीं जो होनी चाहिए वो नहीं है, क्योंकि उनके अंदर क्षमता ही उत्पन्न नहीं हुई। उन्होंने छोटे कामों में, छोटी जॉब में, छोटे बिजनेस में विश्वास योग्य और वफादार बना रहना नहीं सीखा, और उसके कारण यहां वहां करते करते सालों बीत गए और उनके अंदर वो क्षमता ही उत्पन्न नहीं। अब परिवार है, परिवार की जिम्मेदारी है और कमाने की क्षमता नहीं है। कमाने के लिए वो अभी तक तैयार नहीं हुए, अपने आप को उन्होंने तैयार नहीं किया, विकसित नहीं किया, और उसके कारण उनके जीवन से कर्ज का गोलियात दूर नहीं हो रहा। कुछ परिवार ऐसे जो परिवारों में पारिवारिक झगड़े हैं, पारिवारिक झगड़ा, झगड़े रूपी गोलियात आज उनके परिवारों में खड़ा है, हार नहीं रहा। क्यों आपको पता है? क्योंकि उन्होंने परिवार को चलाने की क्षमता डेवलप नहीं की। छोटे छोटे कामों को जब उन्हें, उनके पास समय था कि वो करना सीख ले, उन्होंने वो समय को बिगाड़ डाला। जैसे जल्दी उठना, खाना बनाना, जिम्मेदारियों को उठाना, उनको लगा ये बस छोटे छोटे काम है, ये, ये सब मेरा काम नहीं है।
और जब परिवार बना, यही छोटे काम नहीं कर पाने के कारण कई परिवार में आज झगड़े हैं। पत्नी को आता नहीं खाना कैसे बनाना, जल्दी उठ नहीं पाते, घर का बोझ नहीं उठा सकते और बा-, बाद में झगड़े होते हैं। पति अपना, अपनी जिम्मेदारियों को नहीं उठा सकते, अभी तक लापरवाही में जिए हैं, अभी तक लगता है ये सब मेरा काम नहीं है, माँ बाप है संभाल रहे, ठीक है, चलता रहता है। अब जब जिम्मेदारी सर पर आई, उन, उनके अंदर वो क्षमता ही डेवलप विकसित नहीं हुई कि वो जिम्मेदारियों को उठा सके, और परिवार में आज झगड़े हैं। प्यारो, कुछ लोगों ने कैरियर में निष्फलता रूपी गोलियात को आज देखा है, क्योंकि जब पढ़ाई करनी थी वो उसमें लापरवाह रहे। उनको लगता भाई आज नहीं कल पढ़ लेंगे, अभी तो बहुत निचले स्टैंडर्ड में, अभी तो जस्ट टेंथ में, अभी तो जस्ट ट्वेल्थ में है, आगे जाकर कुछ कर लेंगे। छोटे छोटे काम में, स्टैंडर्ड में विश्वास योग्य नहीं रहे, छोटी कक्षाओं में उन्होंने पढ़ाई नहीं की, आगे जाकर उनके अंदर वो क्षमता ही, पढ़ने की, याद रखने की क्षमता ही डेवलप नहीं हुई, और उसके कारण आज कैरियर में वो निराश है। दोष प्रभु को देते हैं, प्रभु क्यों जॉब नहीं मिल रही, क्यों मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा, क्या आपने अपने अंदर क्षमता को विकसित किया? प्रभु विजय जरूर दिलाता है, लेकिन प्रभु अपने अंदर रही हुई क्षमताओं को उपयोग में लेना चाहता है। प्यारो, कई शादी टूट रही है प्यारो, कई शादी नहीं हो रही, क्योंकि उन्होंने अपने आप को तैयार ही नहीं किया शादी के लिए। विजय को पाना चाहते, मेरी शादी हो जाए, लेकिन क्या आपके अंदर वो क्षमता, वो योग्यता, वो कौशल है शादी निभाने का? अभी ढंग से कमा नहीं सकते, आप अपने परिवार का गुजारा कहां से करोगे? अभी आपने खाना बनाना नहीं सीखा, आप जल्दी उठ नहीं सकते, परिवार की जिम्मेदारियों को निभाने की क्षमता ही आपके अंदर विकसित नहीं हुई, और आपको बड़े विजय को देखना है। प्यारो, बड़े विजय को हम तब देखेंगे जब हम छोटी-छोटी बाब-, बातों में विश्वास योग्य बने रहे, अपने अंदर क्षमता को, कौशल को, योग्यताओं को उत्पन्न होने दे, विकसित होने दे, तब प्यारो हम बड़े विजय को देखेंगे। दाऊद के अंदर अगर वो क्षमता नहीं होती तो दाऊद गोलियात को नहीं हरा पाता। अगर वो लापरवाह होता भेड़ों के प्रति, जिसको खाना है वो खा जाए, मेरा क्या जाने वाला है, प-, पापा को जाकर बता दूंगा, वो शेर से सिंह आया, वो भालू आया और भेड़ को खा गया, क्या फर्क पड़ने वाला था। वफादार नहीं रहता, लापरवाह रहता।
वो हथियार चलाना क्यों सीखा? क्योंकि वो वफादार था। एक भेड़ भी मेरी नहीं खोनी चाहिए। छोटे काम में भी वफादार था, इसलिए वो क्षमता, वो कौशल, लग, वो, वो, वो हथियार चलाने की वो क्षमता उसके अंदर उत्पन्न हुई और वो ही हथियार को चलाने के द्वारा, गोफन को चलाने के द्वारा उसने गोलियात को हराया। प्यारो, बाइबल में से कई उदाहरण हैं जो छोटे कामों में भी वफादार बने, बने रहे, अपनी क्षमता को विकसित किया वो छोटे-छोटे कामों को करने के द्वारा, और आखिर में प्रभु ने उन्हें बड़े विजयों को दिखाया। हालेलुया। प्यारो, यूसुफ उसने अपने जीवन में छोटे-छोटे कई काम किए। गुलाम उसे बनाया गया, वो छोटा काम, उसमें वो विश्वास योग्य रहा। उसे जेल में डाला गया, शर्म आए ऐसी जगह, लेकिन वहीं पर भी, वहां पर भी वो विश्वास योग्य बना रहा। एक समय आया, यही यूसुफ को जो छोटे-छोटे बातों में विश्वास योग्य बना रहा, प्रभु ने उठाया और प्रधानमंत्री तक के पद, पद पर प्रभु से ले गए। हालेलुया। प्यारो, रिबका के विषय में भी हम पढ़ते हैं, एक छोटा काम, उसमें उसने पूरी लगन बताई। जब इब्राहिम का दास उसके पास आया, तब उसने बताया तू मुझे पानी पिला। रिबका ने क्या किया, न सिर्फ इब्राहिम के दास को पानी पिलाया और बोला मैं आपके ऊंटों को भी पानी पिलाऊंगी। उसके अंदर वो क्षमता उसने ये छोटे काम में भी डेवलप की थी। मैं पूरी लगन से करूंगी, भले ये छोटा काम रहा, मैं सिर्फ ये व्यक्ति को नहीं उसके ऊंटों को भी पानी पिलाऊंगी। क्यों उसके अंदर ये क्षमता, ये योग्यता, ये कौशल था कि वो दास, इब्राहिम के दास को भी पानी पिला पाई और उसके ऊंटों को भी पानी पिलाई, पिला पाई, क्योंकि वो हर रोज ये करती थी। ये छोटा काम करने में उससे कोई शर्म नहीं आई प्यारो, वो हर रोज ये करती थी। और इसी कारण जब समय आया तब न सिर्फ इब्राहिम के दास को और उसके ऊंटों को भी उसने पानी पिलाया। छोटा काम, पूरी वफादारी, पूरी लगन से रिबका ने किया। उसका परिणाम क्या आया? इसहाक की वो वाइफ बनी प्यारो। एक आशीषित परिवार में प्यारो उससे शादी करके जाने का मौका मिला। प्यारो, मूसा के विषय में भी हम पढ़ते हैं, अपने ससुरा की भेड़ों को वो चराता था। एक छोटा सा लगता काम, लेकिन वो पूरी लगन से उसे करता था, कई सालों तक करता रहा प्यारो। और यही मूसा जो भेड़े चराता था, प्रभु ने भेड़े चराते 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 उसके अंदर वो क्षमता उत्पन्न की ताकि परमेश्वर की भेड़ों को गुलामी से बाहर ले जा सके। हालेलुया। परमेश्वर ने वो छोटे से काम के द्वारा मूसा के अंदर वो क्षमता को उत्पन्न किया था। रूत के विषय में हम पढ़ते हैं, खेत में वो काम कर रही थी, एक छोटा सा लगता काम जो बाकी रह गया है वो, वो अनाज वो वहां से कलेक्ट करने के लिए जाती थी प्यारो।
रह गया, छोड़ दिया गया अनाज वो कलेक्ट करके अपने परिवार का गुजारा करने के लिए वह खेत में जाती थी। और क्या हुआ, बोआज ने उसे देखा और बोआज के, बोआज के साथ उसकी शादी हुई। प्यारो, उसे कभी ये पता भी नहीं था, ये छोटा सा लगता काम मेरी सास की जिम्मेदारी उठाने के लिए पूरी वफादारी से मैं कर रही हूँ, ये छोटे काम के द्वारा मेरे अंदर जो क्षमता उत्पन्न हुई है उसे देख प्रभु मुझे इतना उठाएगा। बोआज ने देखा ये कितनी मेहनती लड़की है, अपनी सास के और अपने परिवार के लिए उनका गुजारा करने के लिए पूरी जिम्मेदारी उठा रही है। बोआज ने उसके साथ शादी की और यही रूत के, अ, वंशावली में प्रभु यीशु का जन्म हुआ। हालेलुया। प्यारो, एक व्यक्ति, एक रूत, एक स्त्री जो विधवा थी, उसका पूरा जीवन बदल गया। क्यों? एक छोटे से काम में वो विश्वास योग्य बनी रही। पतरस के विषय में प्यारो हम देखते हैं, मछलियां पकड़ के, पकड़ने के काम में लगा हुआ था, एक छोटा सा काम, वफादारी। प्रभु यीशु ने देखा इसके अंदर वो क्षमता है मछलियों को पकड़ने की, यही क्षमता को, क्षमता को मैं मनुष्य को पकड़ने के लिए इस्तेमाल करूंगा। हालेलुया। प्यारो, इन हर एक व्यक्तियों के अंदर सामान्य काम करते करते जो क्षमता पैदा हुई, वो ही क्षमता को, वो ही योग्यता को प्रभु ने बड़े पैमाने पर इस्तेमाल करने के लिए उपयोग में लिया। लेकिन कहां से शुरुआत हुई? छोटे-छोटे लगते कामों के द्वारा। इनके अंदर जो भी क्षमता, योग्यता, कौशल पैदा हुआ विजयों को पाने के लिए, ऊंचाइयों पर जाने के लिए, वो छोटे-छोटे लगते कामों के द्वारा ही पैदा हुआ। प्यारो, क्या आज आप प्यारो छोटे-छोटे कामों में वफादार और विश्वास योग्य बने रहते हो? प्यारो, जो भी आज छोटा काम कर रहा है, छोटी जॉब हो, छोटा बिजनेस हो, घर का काम हो, आपकी छोटी-छोटी जिम्मेदारियां हो, छोटी सेवकाई हो, क्या आप उसमें वफादार हो? प्यारो, आज के छोटे से लगते काम कल के विजय की तैयारी है। सुना आपने प्यारो? आखिरी ये बात को हम पढ़कर पूरा करना चाहते हैं। आज के छोटे से लगते काम कल के बड़े विजय की तैयारी है। आज जो भी छोटे-छोटे काम हम कर रहे हैं उसमें वफादार और विश्वास योग्य बने रहे प्यारो, ताकि सही समय आने पर परमेश्वर आपकी क्षमता, कौशल, योग्यता को आपको विजय दिलाने के लिए अद्भुत रीति से इस्तेमाल करे। हालेलुया। प्यारो, जो आज हमने बात सीखी है, हमारे अंदर क्षमता को, विजय पाने की क्षमता को जीतने की क्षमता को डेवलप करना, विकसित करना। प्यारो, फिर से ये प्रश्न हम आपको पूछना चाहते हैं, क्या आज जो भी छोटे-छोटे काम आप कर रहे हो, क्या वो पूरी वफादारी से, आनंद के साथ, पूरी लगन के, लगन के साथ कर रहे हो, जैसे दाऊद कर रहा था? भेड़ बकरियों को चराने का काम भी उसने पूरी लगन और वफादारी से किया, यहाँ तक भी, यहाँ तक कि अपने जीवन की भी परवाह नहीं की। जब भालू और सिंह को देखा था, पूरी लगन से किया, और वो करते करते उसमें वो क्षमता उत्पन्न हुई, गोफन चलाने की वो क्षमता जिसके द्वारा उसने गोलियात को हराया। क्या आज आपके हाथ में जो भी काम है, वो आपको लगता वो शायद वो छोटा काम है, वो छोटी जिम्मेदारी है, वो छोटी जॉब है, वो छोटा बिजनेस है, वो, वो निचली कक्षा की पढ़ाई है, क्या आप उसमें विश्वास योग्य बने रहे हो, पूरी मेहनत कर रहे हो, पूरी लगन से वो काम कर रहे हो? प्यारो, यही काम के द्वारा आपके अंदर क्षमता, योग्यता, कौशल उत्पन्न होगा जो आपको ऊंचाइयों पर ले जाएगा, जो आपको बड़े विजयों तक ले जाएगा। हालेलुया। आप अपने आप को प्रश्न पूछिए कि मेरे हाथ में जो भी छोटा सा काम है, क्या मैं उसमें विश्वास योग्य बना रहा हूं? अगर बने रहे हो तो प्रभु को धन्यवाद, अगर नहीं बने रहे, लापरवाह रहे हो प्यारो, आपके अंदर वो क्षमता नहीं उत्पन्न होगी। आप बड़े विजयों को देखने के लिए योग्य नहीं बन पाओगे। कल के बड़े विजयों को देखने के लिए आज आपको अपने आप को तैयार करना है, अपने आप को योग्य बनाना है, अपने आप के अंदर क्षमता, कौशल को उत्पन्न करना है। और वो कैसे उत्पन्न होगा? आज जो भी हमारे हाथ में है, पूरी लगन और वफादारी के साथ उसे करने के द्वारा। आइए प्यारों, हम आंखों को बंद करें और प्रार्थना में जाएं। परमेश्वर, हम यीशु मसीह के नाम से आपके चरणों में आते हैं। हमने जो भी आज सीखा है उन बातों को लेकर आपके चरणों में आ-, आते हुए मांगते प्रभु, आप हम पर अनुग्रह होने दीजिए। दाऊद के समान छोटे-छोटे जो भी काम आज हमारे हाथों में है उसमें विश्वास योग्य बने रहे, ताकि हम में वो क्षमता उत्पन्न हो, ताकि हम में वो योग्यता उत्पन्न हो, ताकि हम में वो कौशल हुनर उत्पन्न हो कि कल बड़े विजयों को हम देख पाए। प्रभु, आज भले ही हमारे पास छोटी जॉब है, भले ही छोटा बिजनेस है, भले ही निचली कक्षा में आज हम पढ़ाई कर रहे हो, भले ही हम आज घर के छोटे मोटे काम कर रहे हैं, प्रभु जो भी हमारे हाथ में है, जो भी हम आज कर रहे हैं, भले वो छोटी सेवकाई भी क्यों ना हो, सब में हम विश्वास योग्य बने रहे, लापरवाह न रहे। परमेश्वर, दाऊद के समान छोटे छोटे कामों में भी विश्वास योग्य बने रहने के लिए अनुग्रह दीजिए, ताकि हम में वो क्षमता उत्पन्न हो जो कल हमें बड़े विजयों की ओर ले जाए। प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम अनुग्रह मांगते परमेश्वर, हम लापरवाह न रहे छोटी छोटी बातों में। प्रभु, यही छोटे छोटे काम करते करते आप हमें तैयार करते हो कल के बड़े विजयों के लिए। हमें अनुग्रह दीजिए प्रभु, दाऊद के समान छोटी छोटी बा-, बातों में भी हम विश्वास योग्य और वफादार बने रहे, ताकि कल हम बड़े विजयों को देख पाए, हम में वो क्षमता उत्पन्न हो बड़े विजयों को हासिल करने की। हम यीशु मसीह के नाम से हमारी दुआ आपके चरणों में लाते हैं, कबूल करें प्यारे पिता, आमीन, आमीन।